दिल्ली जैपोर रोड अस्तित निम्स विश्विद्याले के निम्स स्कूल आफ हीमिनिटी एंड सोशल साइंस की ओर से दो दिवस्या रिसर्च मैठोटोलोजी वरक्शॉप का आयूचिन क्या गया कारिकरम में बतौर मुक्य हती थी निम्स विश्विद्याले की प्रवाइस च्रांसलर डॉक्टर संध्या खट से रही जहां उन्हें कहा कि आज के समय में गुर्वत्ता पूर्ण रिसर्च होना जरूरी है शोद के शेत्र में आज भी अन्य देशों से की तुलना में हमारा देश काफी पीछे हैं उन्हें कहा कि साइंटिफिक एंड सोशल रिसर्च म इस अफसर पर डॉक्टर कॉषल सिंग्ग, तोमर, डॉक्टर जावेद आलम, मनुर्ज सूर्य वंश्य और डॉक्टर हपी मिश्वा ने भी विचार रखें इस अफसर पर डॉक्टर के तरफ से निम्स यूनिवर्सिटी में रिसर्च मेथाडोलोजी का वर्क्शॉप स्टूडेंट्स के लिए और्गनाइज किया गया था जिसमें दीपाली सिंग जो प्रिंसिपल है मेडम, उन्होंने हमें अमंत्रित किया और मुझे यहां आकर बहुत अच्छा महसूस हुआ क्योंकि काफी स्टूडेंट्स जो एकदम इंट्रेस्टेड दिख रहे थे और टॉपिक सीखने के लिए बहुत उच्छुक थे और सब लोग अपने जगह पे विराजमान थे और मैंने उन्हें थोड़ा सा मारगदरिशन किया कि रिसर्च क्या चीज है किस धंग से करना चाहिए और उनको उनसे ये शपत ग्रहन करवाया कि अब इस वरक्शॉप के बाद हर स्टूडेंट जो है वो अपने एरिया में एक कोई भी रिसर्च पेपर जरूर लिखेगा और उसे पब्लिश करेंगे ये बात उनको बताया जिसके लिए स्टूडेंट ने जोरदार तालिया भी बजाई और हमी दिया कि हा मैडम हम शूरली रिसर्च पेपर पब्लिश करेंगे प्रेजेंट करेंगे बहुत अच्छा लगा इस डिपार्टमेंट के तरफ से एक बहुत अच्छा उत्तम उपकरम हुआ है और मैं इस डिपार्टमेंट को अपना best wishes दिना चाहती हूँ कि आगे चल कर भी ये ऐसे ही कुछ काम करते जाए क्योंकि रिसर्च जो है वो स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि उस रिसर्च के बाग उसका जो रेकमेंडेशन होता है वो कम्यूनिटी में इंप्लिमेंट किया गया तो ओवरॉल सुसाइटी के लिए वो बहुत फाइदेमंद होता है मैं इनकी शुक्र गुजार हूं कि इन्होंने मुझे बुलाया और आमंतरित किया और दो शब्द कहने का मौका दिया है तो आम ग्रेटफुल तो देम थैंक यू